Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग पिछले वर्ष के प्रीवियस ईयर के जो एग्जाम हुए थे ऑनलाइन, उसका फर्स्ट पेपर का इंग्लिश का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने चार दिन के कंटिन्यू जो पेपर हुए थे उसके पेपर्स को चारों को एक ही वीडियो में कंबाइन कर दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, छः तारीख से इस वीडियो में आप लोगों को छः तारीख से लेकर के दस तारीख तक के पेपर्स मिलेंगे। छः जनवरी 2022, सात जनवरी, आठ जनवरी और दस जनवरी तक के। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इस पैसेज को पढ़ के पढ़ना है, उसके बाद इसके क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो फ्रेंड्स, आप तो जानते ही हैं कि वीडियो में यदि हम पैसेज को पढ़ने लगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। आप लोगों को मैं इसीलिए पैसेज को ना पढ़ के डायरेक्ट क्वेश्चंस के आंसर करवा रही हूँ। यदि आपको पैसेज को पढ़ने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके लिए पैसेज को भी समझा दूँगी। फिलहाल हम लोग क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 121 है, which of the following is nearest in meaning to word predicament. जो प्रेडिकामेंट वर्ड है उसका नियरेस्ट मीनिंग क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, सिचुएशन। प्रेडिकामेंट का जो नियरेस्ट मीनिंग है वो क्या हो जाएगा फ्रेंड? सिचुएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 122। फ्रेंड्स, वीडियो ताकि ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए थोड़ा स्पीड में हम लोग पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 122 है, it is not easy to follow the principles of non violence and truth because. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number four, it is not easy to follow the principles of non violence and truth because there is no there is the problem of adjustment between emerging new conditions which science has brought about. Next question है हमारा question number 123, what according to the writer instills fear into our heart. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number one, lack of honest and committed leaders. What according to the writer instills fear into our heart, lack of honest and committed leader. Next question है हमारा question number 124, choose the correct antonyms of the underlined word from the given alternatives. Obstinacy of the political leaders puts fear into our hearts. तो ऑब्स्टिनेसी का हमें जो है क्या बताना है, एंटोनिम बताना है, अपोजिट वर्ड बताना है। तो इसका जो अपोजिट वर्ड हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑब्ड्यूरेसी। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑब्ड्यूरेसी। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 125, it is difficult to predict the world after hundred years from today because. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा modern society is changing very rapidly. Option number two बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। It is difficult to predict the world after hundred years from today because modern society is changing very rapidly. Next question है हमारा 126 number question, which of the following is not a characteristics of modern age. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number two, breaking down of conventional values. Option number two बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 127 number question, Name the part of speech the uh, underlined word in the sentence the creative flame that uh, kindled the great human society is languishing. तो इसका जो हमें क्रिएटिव के नीचे जो अंडरलाइन की हुई है, तो जो क्रिएटिव है इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है वो हमें बताना है। तो फ्रेंड्स ये जो हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा एडवर्ब। क्या हो जाएगा? एडवर्ब यानी कि क्रिया विशेषण। क्रिएटिव का प्रयोग यहाँ पर क्रिया विशेषण के रूप में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 128, which part of the following sentence contains an error. इनमें से किस पार्ट में, सेंटेंस के किस पार्ट में क्या है, एरर है? A the inquiry committee, B comprised of two retired जजेस और डी है एंड टू टेक्नोक्रेट्स क्रेट्स। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये वाला एंड टू टेक्नोक्रेट्स, इसमें क्या है, एरर है। ऑप्शन नंबर 4 हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 129 नंबर क्वेश्चन। फ्रेंड्स इससे पहले हमें पैराग्राफ को पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद क्वेश्चंस को देना है। तो फ्रेंड्स पैराग्राफ को छोड़ करके हम लोग सीधे क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 129 है, Buddha's method of understanding the self can be described as. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 मोरलिस्टिक। क्या हो जाएगा friends? Moralistic. Buddha's method of understanding the self can be described as moralistic. Next question है हमारा question number 130, after the emergence of new scientific approaches the self came to be considered as uh, a stream of ideas. Option number four, uh, four बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। After the emergence of new scientific approaches the self came to be uh, considered as a stream of ideas. Next है हमारा 131 number question, which of the following is not one of the uh, four noble truths as enunciated by the Buddha. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा, उम, कौन सा नंबर है हमारा वन ट्वेंटी, वन थर्टी वन। इसका जो आंसर है फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा second number answer, there is a cause of this suffering. Which, अच्छा, which of the following is not one of the four noble truth as enunciated by the Buddha. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा friends, there is a cause of this suffering. Next question है हमारा 132 number question, the most important characteristics of Buddha's teaching is involving people in discussion. Option number 4 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। The most important characteristics of Buddha's teaching, Buddha के uh, जो uh, वो कैरेक्टरिस्टिक्स थी, बुद्ध की जो टीचिंग थी, बुद्ध की जो शिक्षा थी, उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या थी, इन्वॉल्विंग पीपल इन डिस्कशन, लोगों को डिस्कशन में शामिल करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 133 number question, choose the nearest antonym of the word abhorred. Abhorred का जो एंटोनिम हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 फ्लैटर्ड। क्या हो जाएगा friends? Option number 1 flattered. Abhorred का जो एंटोनिम है, जो अपोजिट वर्ड हो जाएगा वो हो जाएगा फ्लैटर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Question number 134, which of the following words has the same meaning as the word permanent used in the passage. तो जो पैसेज में परमानेंट वर्ड दिया हुआ है उसका जो सेम मीनिंग वाला वर्ड है वो क्या हो जाएगा friends? Remaining. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, रिमेनिंग। परमानेंट का सेम मीनिंग वाला जो वर्ड है वो, यानी कि साइनोनिम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 135 number question, Identify the clause used in the underlined part of the sentence. Buddha told his disciples what he taught they could understand and, uh, live up to. तो इसका जो, uh, अंडरलाइंड वर्ड है, सेंटेंस है फ्रेंड्स, वो है हमारा नाउन क्लाउज। क्या है friends? Noun clause. Next question है हमारा question number 136, a teacher divided the students of class fourth into, uh, groups of 6 and give them a short story without its ending. Then, uh, she asked them to imagine, discuss, finalize and, uh, write an ending to the story. In this activity the teacher is developing their, uh, dash. तो जो टीचर है वो क्या डेवलप कर रही हैं बच्चों में, तो वो कर रही हैं क्रिएटिव राइटिंग। क्या कर रही हैं friends? Creative writing. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 137 number question, Dictionary is very important tool for learning a language. Which of the following is least important about the use of dictionary? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हो जाएगा option number 3, check the passive voice of a word. क्या हो जाएगा? Check the passive voice of a word. Dictionary is very important tool for learning a language. Which of the following is least important about the use of dictionary? Check the passive voice of a word. Next question है हमारा question number 138, Cognitive learning theory does not focus on, uh, language is learned through the process of habit formation. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Cognitive learn-, learning theory does not focus on language is learned through the process of habit formation. Next question है हमारा 139 number question, Uh, while developing writing skills among the student, a language teacher should most importantly focus on. तो इसका जो राइट हो जाएगा आंसर वो हो जाएगा option number 4, expression of ideas. While developing, uh, developing writing skills among the students, a language teacher should most importantly focus on expression of ideas. Next है हमारा 140 number question, the first page of a language textbook of class first is a picture of a fair scene without any word or sentence written on it. The objective of this picture for learner is, uh, to understand and analyze, analyze the picture. Option number 2 हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, uh, to understand and analyze the picture. Next question है हमारा one, uh, 141 question.
असर्शन कथन दिया हुआ है हमारा A, a teacher must relate the structure to communicative function in the class, और, अ, रीजन जो है वो आर दे रखा है। Practice of communicative functions enables the learner to perform well in society. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 1, क्योंकि हमारा ए और बी दोनों ही, ए और आर दोनों ही सही है, यानी कि कथन और जो कारण है दोनों ही सही हैं, और, अ, ए जो है वो सही व्याख्या करता है, अ, आर जो है वो सही व्याख्या करता है ए की, एक्सप्लेन करता है सही से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 142 number question, guided composition should be uh, usually introduced at dash. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 2, early stage. Guided composition should be usually introduced at, at, at the early age. Next question है हमारा 143 number question, extensive reading is aimed, uh, at promoting dash. तो हो जाएगा इसका answer reading for pleasure, option number 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Extensive reading is aimed at promoting reading for pleasure. Next question है हमारा question number 144, multilingualism as a strategy means making use of the language of, of learners. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Multilingualism as a strategy means making use of the language of learners. Next question है हमारा question number 145, reading pedagogy advocates that reading is meaning making. Option number 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका friends. Reading pedagogy advocates that reading is meaning making. Next question है हमारा 146 number question, story telling as a strategy for language learning aims at dash engaging learner with language. Option number 4 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Story telling as a strategy for language learning aims at engaging learner with language. Next question है हमारा 147 number question, a collection of short stories and other, uh, narratives are prescribed as supplementary, uh, reader for language learning. What is the major purpose of the supplementary reader? Uh, to, uh, क्या हो जाएगा इसका answer friends, to promote extensive reading. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। A collection of sto-, uh, short stories and other narratives are prescribed as supplementary reader for language learning. Uh, uh, to promote extensive language is the major, uh, ma-, major purpose of the supplementary reader. Next question है हमारा 148 number question, Which of the following need not to be discussed in a poetry classroom? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 4, grammar. Which of the following need not, किसकी आवश्यकता हमें पोएट्री के क्लासरूम में डिस्कस करने की नहीं है? तो ग्रामर, ग्रामर को हमें पोएट्री के क्लासरूम में कोई भी ज़रूरत नहीं है कि हम उसको डिस्कस करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 149 number question. It is common for language speakers to use the words and sentence from other languages. What is this known as? तो code switching and code mixing. Option number 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 150 number question. Remedial teaching is meant to improve both the learners learning and teachers teaching. Option number 2 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये तो हमारे 6 जनवरी 2022 का जो पेपर हुआ था उसके क्वेश्चन थे। अब हम आगे क्या करेंगे, आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं 7 जनवरी के क्वेश्चंस। ठीक है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग ये 7 जनवरी का पेपर है हमारा जो अब शुरू होने वाला है। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। Read the passage given below and answer the questions. वही है, हम लोगों को पैसेज को पढ़ना है और उसके आंसर्स देने हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग देर ना करते हुए फटाफट से क्वेश्चंस की ओर बढ़ जाते हैं। 121 नंबर का क्वेश्चन है, which poses the biggest threat to our oceans? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number 2, oils spills from water treatments plants, treatment plants. Next question है हमारा question number 122, Uh, the steady degradation of our oceans can be effectively dealt with by formulating more straight, uh, stringent laws. Option number 4 बिल्कुल सही आंसर है। The steady degradation of our oceans can be effectively dealt with by formulating more stringent laws. Next question है हमारा 123 number question, which of the following statement is not true? निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? The coastal countries are the biggest contributors to ocean pollution because they did not implement the guidelines issued by WHO. तो ये वाला तो हमारा फ्रेंड्स गलत हो जाएगा, पहला वाला। Did not bother to set up adequate number of treatment plants. Option number 2 हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो थर्ड और थर्ड फोर्थ भी हमारा गलत है, तो ऑप्शन नंबर 3 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 124 number question, Read the following statements. Statistics show the plastic waste management will be, एक minute, the biggest challenge before the world community in the coming years. B है हमारा scientist scientist from the US and Australia have formula formulated plans to effectively control plastic waste. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा option number two, B is false and A is true, यानी कि हमारा ए वाला सही है और बी वाला गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 125 number question, which of the following words is similar in meaning to the word cumulative as used in para first one of the passage. तो कुमुलेटिव का जो सिमिलर हो जाएगा मीनिंग वो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, वो हो जाएगा हमारा थ्रेडिंग। ऑप्शन नंबर बिल्कुल वन वाला बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कुमुलेटिंग का, कुमुलेटिव का जो हमारा साइनोनिम्स होगा, सिमिलर मीनिंग वाला वर्ड होगा, वो क्या होगा, थ्रेडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 126 number question, which of the following words is the most opposite in meaning to the word improves as used in para 4 of the passage. Para 4 passage के जो पैरा नम, पैरा 4 है उसमें इम्प्रूव्स वर्ड दिया हुआ है, उसका जो अपोजिट वर्ड है वो हमें बताना है। तो इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा फ्रेंड्स डिक्लाइंस। ऑप्शन नंबर 2 हमारा सही आंसर हो जाएगा। इम्प्रूव्स का अपोजिट क्या होता है, डिक्लाइंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है 129 seven question, there is an immediate need to improve our waste management practice. Practice. Which parts of speech is the underlines word in the following sentence. इस सेंटेंस में जो वर्ड है अंडरलाइन किया हुआ वो कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है उसमें, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 कंजक्शन। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, कंजक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 128 number question, which part of the following sentence contains an error. It is true A वाला, B that Shakespeare is, C greater than, D any other poet. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 सी। सी वाले में हमारा क्या है, गलत है, ये वाला जो है हमारा रॉन्ग है, इसमें एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, ये वाला जो सेंटेंस हमारा दिया हुआ है ये हमारा डिग्रीज का सेंटेंस है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं हम लोग। Question number 129 friends, इस पैसेज को छोड़ देते हैं और सीधे हम क्वेश्चंस पे चलते हैं। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है पैसेज को पढ़ने में तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिए। चलिए फ्रेंड्स 129 नंबर क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। What makes life journey smooth and easy. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 2, being aware of our fault and living with them. Next question है हमारा 130 number question, The trick adopted by the author to avoid listening to long boring speeches shows that he is very हो जाएगा एरोगेंट। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। The trick adopted by the author to avoid listening to long boring speeches shows that he is very arrogant. Next question है हमारा 131 number question, what prompts the author to ले to label our world as imperfect, lack of tolerance. Option number one बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 132 number question, the author's attitude to TV gurus and TV anchors is, option number four इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा insulting. The author's attitude to TV gurus and TV anchors is insulting. Next question है हमारा 133 number question, which of the following word is similar in meaning to the word flaws as used in para one of passage. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। वन मिनट, क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा हैंडीकैप्स। जो हमारा फ्लॉज वर्ड दिया हुआ है पैरा फर्स्ट में उसका सिमिलर मीनिंग बताना है, सिनोनिम्स बताना है, तो ये हो जाएगा हैंडीकैप्स। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा 134 number question, which of the following word is most opposite in meaning to word happily as used in para two of the passage. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर स्पेरिंगली। जो हमारा हैप्पीली वर्ड है उसका जो अपोजिट वर्ड है फ्रेंड्स वो हो जाएगा क्या, एक मिनट फ्रेंड्स, इसका जो अपोजिट वर्ड है वो हो जाएगा हमारा सैडली। आंसर की में आंसर गलत किया हुआ है, हमारा ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हैप्पीली का जो अपोजिट वर्ड होगा क्या होगा फ्रेंड्स, सैडली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 135, which part of the following sentence contains an error? A, he asked his friend. B, why had he been absent? C, from school. D, yesterday. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर डी। डी वाले में हमारा क्या है, एरर है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है 136 number question, which of the following ideas is in contradiction to the theory proposed by the linguist Noam, Noam Chomsky. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number two, children learn language through imitation and reinforcement. Option number two बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 137 number question, which of the following would be the most effective tool to teach vocabulary and spelling to grade third children who are uh, learning English as their second language? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number three, picture dictionary. Next question है हमारा question number 138, According to the approach of total physical response a teacher should dash. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 3, teach vocabulary by connecting words which, uh, with appropriate actions. According to the, uh, approach total physical response, a teacher should, uh, teach vocabulary by connecting words with appropriate actions. Next question है हमारा 139 number question, Which of the following classroom situations is not conducive for language acquisition in grade 3 based on, uh, Krashen's, Krashen's hypothesis? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 4, teacher using Shakespeare's play for a read aloud lesson in the class. Next question है हमारा 140 number question, Which of the following is the least relevant objective for introducing children to poetry? To improve students' ability to memorize and recall. Option number 1 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 141 number question, A teacher introduced a game called Spot the Word in a standard second classroom. Students were given a page long story and they had to rapidly circle the words uttered by the teacher. Which of the following language skills can this help develop? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, स्कैनिंग, यानी कि अवलोकन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा option number, question number 142, a class of, uh, grade fourth students is learning English as second language. A, uh, diagnostic shows that most of them can read only grade second level text. Which of the following classroom routines will enable to maximum number of students to pract-, uh, participate and catch up? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 3, daily talk. Students talk about some activity of the previous day for a minute every day. Next question है हमारा 143 number question, Which of the following principles does not, uh, does National Curriculum, uh, Curriculum Framework NCF 2005 expect a teacher to keep in mind while teaching in a, uh, multilingual classroom? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 4, language is, uh, constitutive of a child's culture and social identity. Next question है हमारा question number 144, Which of the following pedagogical methods follows a contextualized approach towards teaching the tense forms? So, using a scripted dialogue to teach in which different tense form, forms are used. Option number 4 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 145 number question.
The red ball quickly fell, uh, on to the floor which was already wet and rolled away. When asked, the, uh, asked to underline the adverbs in the given sentence, class 5th student Kiran underlined the word quickly and away. Which of the below, uh, misconceptions does Kiran likely have? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 1, adverbs modify only verbs and not adjectives. Option number 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 146। Miss, uh, Miss Vijay Lakshmi asked her grade 5 student to write an essay on myself. Post the assignment, which of the following questions must, um, would most help use this exercise for assessment as learning? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा option number 4, how did you decide, uh, which things about yourself to include in the essay. Next question है हमारा 147 number question, What is the status accorded to English language in the Indian Constitution? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा option number 3, associate official language. The, uh, what is the status according to the English language in the Indian Constitution? Associate official language. Next है हमारा 148 number question, an English class fun with the objective students will be able to use appropriate punctuations marks. Which of the following assessment is best aligned with the objective? Uh, तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ask to student punctuate the following. Ramesh loves eating ice creams, he also enjoys pizza, pasta and other such items. Option number 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा 149 number question, A teacher uses as online program where words are first read, uh, slowly, highlight, highlighting each sound, then a little faster and then at a normal speed. For which of the following can this tool be best used? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा ब्लेडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 150 नंबर क्वेश्चन, ये 7 जनवरी 2022 का, अ, इंग्लिश के पेपर का लास्ट क्वेश्चन है friends. Miss Renu is in her class fifth tells a story in English and asks her student to tell the story in their language. She then asks them to tell the story in group of 5 by taking turns. What strategy does she follow in her classroom? Uh, turns languaging. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, अ, 6 और 7 जनवरी का हमारा पेपर कंप्लीट हो चा-, हो चुका है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं 8 जनवरी की तरफ। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 8 जनवरी 2022 का पेपर लिया हुआ है। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं।
Friends, यहाँ पर भी हमें पहले पैराग्राफ को पढ़ना है, तो आप लोग पैराग्राफ को पढ़ लीजिए। हम डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 121, What prompted the state governments to reopen schools? Pressure on the parts of partners, parents. Option number 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, pressure on the part of parents. Next question है हमारा 122, Which of the following statement is not supported by evidence in the passage? Uh, when about 30 students and teachers were found COVID-19 positive, the Tamil Nadu government ordered tracing of infected parents did not panic and help the schools open. Option number 2 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, did not panic and help the schools open. Next question है हमारा 123 number question, Identify the statement which is not true according to the facts mentioned in the passage. Passage. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा option number 1, study by economics showed that hardly 8% student in rural, rural areas had regular access to online teaching. Option number 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 124 number question, read the given sentences. A, majority of urban students has access to uh, smartphones. B, only a small pro-, proportion of rural students had access to smartphones. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर 2, A is true, B is false. A वाला हमारा सही है और बी वाला हमारा गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 125, Which of the following is not is the most opposite in meaning to the word alacrity used in the first paragraph? तो एलेक्रिटी का जो अपोजिट वर्ड हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा अपैथी। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 126 number question, Which one is the most similar in the meaning to the word paralysing used in the first paragraph? Paralysing का जो सिमिलर मीनिंग वाला वर्ड है वो कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? तो वो हो जाएगा हमारा प्रॉब्लम, प्रॉब्लमेटिक। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रॉब्लमेटिक जो हमारा पैरालाइजिंग है उसका सिमिलर मीनिंग वाला वर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यानी कि सिनोनिम्स। 127 नंबर क्वेश्चन है, Which part of speech is the underlined word in the following sentence? Only 15% students in rural areas had access to smartphones. तो इसमें हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर 4 एडवर्ब। जो रूरल वर्ड है जिसके नीचे अंडरलाइन है वो क्या है हमारा, एक एडवर्ब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 128, Which parts of uh, part of the following sentence contains an error? Uh, his all his all decisions have been governed by self interest. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर ए, क्योंकि हमारा ए वाले सेंटेंस जो हमारा सेंटेंस का ए वाला पार्ट है उसमें एरर है, तो ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 129 number question, read the following passage. Friends फिर से पैसेज आ चुका है, पैसेज को पढ़ने के बजाय हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Question number 129 number question, which of the following facts are not mentioned in the passage? Grimm Brothers collected stories from peasants. 2 stories were edited prior to publications. Uh, 3 content which was considered unsuitable for children was filtered. 4 number, the education department supported publications for children. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हो जाएगा option number 1, Grimm Brothers collected stories from peasants. ये वाला जो सेंटेंस है ये मेंशन नहीं है, ये वाला फैक्ट पैराग्राफ के अकॉर्डिंग मेंशन नहीं है, उसमें पैराग्राफ में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 130, the new type of women defined by the in nineteenth century women novelists challenge male, क्या है ये, चॉविनिज्म। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल सही आंसर हो जाए, challenge male chauvinism. Next question है हमारा 131 question, which of the following not correct according to the passage. निम्न में से कौन सा पैसेज के अकॉर्डिंग सही नहीं है। Leading lending libraries became instrumental in education, educating 1 white collar workers, 2 lower middle class people, 3 people in remote areas और 4 नंबर है एरिस्टेंस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 1 white collar workers. Next question है हमारा 120, 32 number question, read the following sentences. Uh, A. Reduction in working hours gave workers time to read and improve the, uh, their prospects. B. Compulsory primary education increased the dem- demand for textbooks. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा friends A and B are true, दोनों ही ऑप्शन हमारे ए और बी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 133 number question, which of the following words means the same as the word vulgar as used in para first of the passage. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 इरेगुलर। वल्गर का जो हमारा सेम मीनिंग वाला वर्ड है यानी कि साइनोनिम है वो क्या है, इरेगुलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 134 number question, which of the following word is similar in meaning to the word gradually as used in para 3 of the passage. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number 2 carefully. Gradually का जो साइनोनिम है वो क्या हो जाएगा, केयरफुली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 134 number question, sorry 135 number question है ये।
Which parts of the following sentence contains an error? A. Lending libraries, B. Prove a boon, C. With white collar workers, D. And lower middle class people. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री सी। सी वाले ऑप्शन में हमारा क्या है, एरर है। ये वाला यहाँ पे फ्रेंड्स डी की जगह यहाँ पे सी होना चाहिए, ये वाला जो है ये गलत हो जाएगा, यानी कि ये वाला हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 136। A critical period in development can be identified when a particular experience has its greatest effect on learning during a particular period of development. Option number 2 इसका बिल्कुल, बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 137 number question, Motherese is better known as child directed speech. Option number 3 इसका सही आंसर हो जाएगा। Motherese, mother is, motherese is better known as child directed speech. Next question है 138 number question, in the language classroom the learners read the story Kabuliwala. Later they are given background material with uh, illustrations of certain uh, scenes of the story and brief descriptions. A few learners enact one or two scenes depicted in the illustrations. Other learners watch the scenes enacted. This process is uh, 134 option number 1 observation. This process of is observation. Next question है हमारा 140 number question, 139 number question. Which test, uh, test measures a student's achievement in relation to a specific task that the student will be required to perform later? Uh, proficiency test. Option number जो 1 है हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, प्रोफिशिएंसी टेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 140 number question, to evaluate learning, uh, reading comprehensive comprehension for a primary level student, the teacher asked the students to retell a story in their own words or summarize the main idea. Option number 1 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा 141 number question, while learning a new language the whole, uh, the knowledge of mother tongue is helpful. Option number 1 बिल्कुल सही आंसर है। While learning a new language the knowledge of mother tongue is helpful. Next है हमारा 142 number question, receptive skills in language refers to listening and reading skills. Option number 2 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Receptive skills in language refers to listening and reading skills. Next है हमारा 143 number question, Which is not following, uh, which of the following is not a visual teaching learning materials? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा option number 2 radio broadcast. Option number 2 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 144 number question, which of the following is not recommended as a strategy for remedial teaching? तो इसका जो हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा analysing where the student goes wrong and selecting appropriate remedial actions. Option number 3 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सॉरी फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। इसमें ये पूछा है which of the following is not recommended as a strategy for remedial, remedial teaching. इसमें नहीं लगा हुआ है, इसलिए इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो हमारा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, applying advances learning strategy by applying newer reading and thinking methods. Next है हमारा 145 number question, A teacher in the classroom introduced the topic and tasks, uh, asked the student, students to quickly think of ideas and note them down before writing an article on the topic. What is the teacher doing in the classroom? Option number 3, brainstorming. The teacher doing in the classroom, क्या कर रहे हैं टीचर क्लास में? ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 146 number question, Cognitive learning theory does not focus on language is learned through the process of habit information. Option number 3 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स इससे पीछे वाला जो हमने, अ, पेपर पढ़ा था उसमें भी ये क्वेश्चन दिया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 147 number question, each language has unique sounds, structures and vocabulary. This characteristics of a language shows, uh, that language is a system. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Each language has unique sounds, structures and vocabulary. This characteristics of a language shows that language is a system. Next है हमारा 148 number question, fluency means speak, read and write with flow. Option number four, uh, four बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्लुएंसी मीन्स क्या होता है? Speak, read and write with flow, लय के साथ बोलना, पढ़ना और लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 149 number question, While assessing a student, uh, the teacher should compare the progress of a child with his her previous level of learning. Option number 4 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 150 number question, The process approach of writing involves, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा option number two, B A D C, यानी कि पहले बी होगा, ये पहले नंबर पे आएगा, दूसरे नंबर पे आएगा हमारा, वन मिनट फ्रेंड्स ठीक से लिख दे रही हूँ, पहला ये हो जाएगा ब्रेनस्टॉर्मिंग, फिर दूसरा हो जाएगा ये वाला ड्राफ्टिंग, फिर जो हमारा तीसरा हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा डी वाला ये, और चौथे नंबर पे आ जाएगा एडिटिंग। यानी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा option number two B A D C. Next question है हमारा फ्रेंड्स, आठ जनवरी दो हज़ार बाईस का ये वाला जो वो है पेपर वो कंप्लीट हो चुका है। आज अब हम बात करते हैं दस जनवरी दो हज़ार बाईस को जो पेपर हुआ था उसकी, दस जनवरी दो हज़ार बाईस का। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दस जनवरी दो हज़ार बाईस का पेपर दिया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, पैराग्राफ को छोड़ देते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स पढ़ते हैं क्वेश्चन को। वन हंड्रेड ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन है हमारा, according to the passage choose the correct option. तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा इस, इस, इस sycophant excels in expressing his own feelings. Friends मैं आपको सिर्फ आंसर आंसर बता दे रही हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, ठीक है friends. According to the passage choose the correct option. A sycophant excels in expressing his own feelings. Next question है हमारा one hundred twenty two number question, choose the correct option from the following. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number four, a sycophant's survival sometimes depends upon his capacity to be like his master. Next question है हमारा one hundred twenty three number question, read the following statements. A sycophant is a mirror image of his own master. B a sycophant and his master differ in their characters. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा option number two, B is false and A is true. B वाला हमारा फॉल्स है और ए वाला हमारा ट्रू है, यानी कि सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred twenty four number question, the gist of the passage is that a sycophant is out and out a clever rogue. Option number two बिल्कुल सही हो जाएगा। The gist of the passage is that a sycophant is out and out a clever rogue. Next question है हमारा one twenty five number question, which of the following words has the same meaning as the word hue as use in the passage. तो ह्यू वर्ड जो है उसका जो साइनोनिम हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा रिफ्लेक्शन। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred twenty five number question, sorry friends, जो हमारा ये वाला क्वेश्चन है ड्यू, ह्यू, ह्यू का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ह्यू का हो जाएगा हमारा क्राई। ह्यू मीन्स होता है, सॉरी फ्रेंड्स, ह्यू का फ्रेंड्स जो हमारा क्या पूछा है, सेम मीनिंग पूछा है, यानी कि साइनोनिम्स पूछा है। साइनिंग साइनोनिम्स हमारा क्राई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 126, which of the following words is the antonym of the word oldest as used in the passage. Oldest का हमें अपोजिट वर्ड बताना है, एंटोनिम बताना है। तो ओल्डेस्ट का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, शॉर्टेस्ट। ऑप्शन नंबर 3 इसमें सही आंसर हो जाएगा, शॉर्टेस्ट। फ्रेंड्स ओल्डेस्ट यहाँ पे हमारा जो है वो बड़े के लिए आया है, क्योंकि ओल्ड के दो मीनिंग निकलते हैं, एक तो ओल्ड मीन्स बूढ़ा होता है, एक ओल्ड मीन्स पुराना होता है। तो यहाँ पे हमारा जो है, एक मिनट फ्रेंड्स, ओल्डेस्ट इसमें शायद वर्ड में कुछ मिस्टेक है, 1 मिनट मैं पहले इसको ठीक से समझ लेती हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो वर्ड दिया हुआ है वो ओल्डेस्ट दिया हुआ है और हमारी जो आंसर किया है उसमें इसका आंसर शॉर्टेस्ट दिया हुआ है जो कि गलत है। इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा अर्लीएस्ट, ऑप्शन नंबर 4। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने आपको ओल्डेस्ट का शॉर्टेस्ट बताया था क्योंकि मैंने आंसर किसे लिखा हुआ है, लेकिन इसको अगर हम ठीक से पढ़ें, ओल्डेस्ट मीन्स होता है पुराना, अर्लीएस्ट मीन्स से अभी का। ठीक है फ्रेंड्स, तो अर्लीएस्ट हमारा जो है इसका एंटोनिम हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने आपको आंसर बिल्कुल सही बताया है, मैं आपको कभी भी कोई भी गलत आंसर नहीं बताऊंगी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स आगे की ओर बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 127 number question, which part of the following sentence contains an error? Uh, when I first entered the room there were not less than 50 people there. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 4, यानी कि ए वाला। ए वाला जो है हमारा इसमें मिस्टेक है, इसमें एरर है। नेक्स्ट है हमारा 128 number question, which part of speech is the underlined word in the following sentence? A psycho, sycophant can not afford to assume any colour of this own. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर 2 डिटरमाइन। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? डिटरमाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पैसेज आ गया फिर से फ्रेंड्स, पैसेज को छोड़ के हम लोग बढ़ते हैं 129 क्वेश्चन की तरफ। According to the author human population on the planet earth has gone up slowly. Option number 1 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 130 number question, when the author says in para 1 I can not say, I can't say it is a bad thing he is being. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number 2 serious. When the author says I in para 1 I can't say it is a bad thing he is being serious. Next question है हमारा question number 131, Because of excessive burden on it the on it the earth. इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा 1, grows tired. Because of excessive burden on it the earth grows tired. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 132, the expression already there is talk of mass migrator to the planets to other planets can be described as sentimental. Option number 4 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा 133 number question, the word sustaining as used in para 2 means enduring. Option number 1 इसका सही हो जाएगा। सस्टेनिंग मीन्स होता है एंड्योरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 134, which of the following word is opposite in meaning to the word apparent as used in para 3 of the passage. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर 3 अनक्लियर। अपेरेंट मीन्स क्या होता है, अपेरेंट का हो जाएगा opposite word unclear. Next question है हमारा question number 135, I request, uh, which part of following sentence contains an error? A, I request you, uh, B, to return, C, a book, D, I gave you yesterday. तो इसका जो बी वाला पार्ट है फ्रेंड्स इसमें मिस्टेक है, तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 136 number question, Which of the following ideas, uh, was proposed by the linguist Noam Chomsky? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर 1, humans have an innate capacity to acquire language. Next है हमारा question number 137, which of the following would be the least effective tool to teach spelling to grade third, uh, children who are learning English as their second language? Uh, bilingual text. Option number 4 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिलिंगुअल टेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one, 138, which of the following is least true with respect to whole language approach? Vocabulary should be taught through physical movement. Option number 2 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, vocabulary should be taught through physical movement. Next है हमारा 139 number question, your student is just starting to use full, uh, sentences in English sometimes, but each sentences are still broken according to input hypothesis. Which of these can be a comprehensible input for this student? Uh, talk to the student in short and simple sentences. Option number 3 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा 140 number question, Which of the following is the least relevant reason for introducing children to poetry? To improve students ability to memorize and real recall. Option number 2 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, to improve students ability to memorize and recall. Next है हमारा question number 141। A grade third language teacher asked his, his students to read a short story and discuss who do the pronouns he, she, you and we uh, refer to in each sentence. Which type of reading is this activity most aligned with? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 इंटेंसिव रीडिंग। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इंटेंसिव रीडिंग। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 142। A class of grade 4 students is learning English as their second language. A diagnostic test shows that most of them can read only grade second level text. Which of the following classroom routine will routines will enable the maximum number of students to participate and catch up? तो इसका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number 3, circle time. Circle time. Students share their thoughts verbally and on a theme और टॉपिक चूजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 143 number question. According to national curriculum framework NCF 2005, which of the following proportions held by an English teacher will lead to in an inclusive multilingual classroom? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number 2, linguistic diversity can be useful resources in the classroom. Option number 3 क्या हो जाएगा इसका, सॉरी ऑप्शन नंबर 2 क्या हो जाएगा इसका, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, linguistic diversity can be useful resource in the classroom. Next question है हमारा 144 number question. Which of the following uh, pedagogical methods follows a contextualized approach towards uh, teaching the topic questions words in English grammar? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 3, using a scripted और an authentic dialogue to teach how question words are used. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 145। He was already good at tennis. He also played basketball well. Then he quickly learned badminton also. When asked to underline the adverbs in the given sentence, class 5th student Preeti underlined the words well and quickly. Which of the below uh, misconceptions does Preeti likely have? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 3, adverbs modify only verbs. Friends आपको याद होगा कि पिछले क्वेश्चन पेपर में भी ये क्वेश्चन सेम टू सेम आया हुआ है, जो मैंने इससे पहले अभी आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ाया, शायद 6 या 7 नंबर सेवन जनवरी के पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स। इसका मतलब फ्रेंड्स क्वेश्चन जो हैं वो रिपीट हो जाते हैं। तीन क्वेश्चंस को आप ध्यान से पढ़ लीजिए। पिछले साल जो ऑनलाइन एग्जाम हुए थे उसमें कई बार कई क्वेश्चंस को रिपीट किया गया था। तो फ्रेंड्स इस पेपर को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स नंबर की बात करते हैं हम लोग। Grade five students have written essays on, on myself. Which of the following next steps is closest to assessment as learning? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one, each student is asked to think about how he she decide what all to include. I think ये क्वेश्चन भी हमारा पीछे पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred forty seven number question. A teacher introduced relative clause through an authentic text and went on to give a uh, lot of example in context. She also gave them a lot of exercises in which learners noticed and used the form. At last, she drew the attention of learners how the form works in context. What is this strategy known as? तो जो ये स्ट्रेटजी है वो किस रूप में जानी जाती है, किस नाम से जानी जाती है? तो ये जानी जाती है कॉन्शियसनेस रेजिंग। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred forty eight. Which one of the following is a sub skill of reading? Predicting हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी एट का which one of the following is sub skill of reading? Predicting. One minute friends, predicting means होता है भविष्यवाणी। फ्रेंड्स हाँ, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred forty nine number. A teacher uses an online program in which learners can create, edit and share mind maps online. Which of the following skills can be developed for the students using the digital tool? Choose the closest option. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number two, ideating. Option number two क्या हो जाएगा? आइडिएटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड फिफ्टी। ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा। Social interaction is associated with dash Vygotsky. Option number four बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Social interaction is associated with Vygotsky. तो फ्रेंड्स आपका मैंने सिक्स जनवरी से लेकर के टेन दस जनवरी टेन जनवरी तक का जो पेपर है वो इंग्लिश का सॉल्व करवा दिया है फर्स्ट पेपर, यानी कि छः जनवरी दो हज़ार बाईस, सात जनवरी दो हज़ार बाईस और आठ जनवरी दो हज़ार बाईस और दस जनवरी दो हज़ार बाईस, चार पेपर्स को मैंने एक ही वीडियो में कवर करवा दिया है। फ्रेंड्स इस पेपर को आप अच्छे से पढ़ लीजिए क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं या फिर यूँ कहें कि यही रिपीटेड क्वेश्चंस आपको मिलने देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।